हेलो फ्रेंट्स अपसर आपने देखा होगा कि बदलती हुई जीवन शैली के साथ और मौडन खयालातों के साथ-साथ हमारा बात्रूम में काफी ज्यादा मौडन होता चला जा रहा है बात्रूम में कौन-कौन सी चीज़े हम इस्तमाल करते हैं ये बिल्कुल मौडन तरीकों में शामिल होती चली जा रहे है इन्हीं में से एक है लूफा जी हा लूफा नेट से बना हुआ एक स्पॉंज टाइप होता है जिसके साथ में एक डोरी होती है कहा जाता है कि अगर हम से स्वनाल करते हैं या एक अपनी बाडी पर शार्ज ज़र लगाने के बाद लूफा से अपनी बाडी को लगरते हैं तो हमारी बौडी की अपनी बॉड़ी के उपर इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉड़ी के जम्स साफ होते हैं लेकिन वो सारे जम्स लूफा के अंदर कही न कई एक खटे होते रहते हैं जिसकी वज़े से अगर हम उसे सही तरीके से वाश करते हैं तो वो सारे जम्स उसके अंदर से निकल जाते है तो वही चीज़े हमारी बॉडी पर दोबारा से आक्रमन करना शुरू कर देती हैं जिसकी वज़े से बॉडी का infection, allergy, white color के rashes ये सारी हमारी बॉडी पर दिखाये देने लगते हैं कई बार हमारी बॉडी पर लूफा सही तरीके से काम भी नहीं करता है वैसे तो लूफा काफी ज्यादा soft होता है लेकिन market में cheap quality के लूफा भी available हैं जो की price range के हिसाब से और वैसे भी काफी ज्यादा cheap quality के होते हैं अगर उन्हें हम अपनी बॉडी पर कुछ ज्यादा ही लब कर लें तो उसकी बज़े से हमारी बॉडी पर rashes बढ़ जाते हैं को जरूर देखे और awareness को ज्यादा से ज्यादा फिलाइए इस गलत फैमी को अपने मन से निकाल दीजे कि लूफा से ही आपकी सही तरीके से सफाई हो सकती है जबकि ऐसा नहीं है लूफा के अंदर काफी ज्यादा किटानू भी हो सते हैं अगर आप उसकी सही से सफाई नहीं करते हैं तो मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के दिये YouTube पर like, share और subscribe कीजे